हेलो दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम लोग देखेंगे जो है Hindi, ठीक है, Hindi का जो है practice set नंबर कौन सा है बताइए आप लोग, तो फोर्थ है। practice set नंबर कौन सा है, फोर्थ है, ठीक है। जो प्रीवियस ईयर जितने भी आए हुए हैं सभी क्वेश्चन हम लोग जो है UPTET में जितने भी आए हैं, ठीक है, UPTET, फिर इसके बाद आप लोगों को STET का मैं भी दिखाऊंगा जो है। अभी पहले UPTET आप देखिए, STET में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते थे। जो पहला हमारा STET हुआ था, रिटर्न बेस्ड हुआ था, तो उसमें किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। सारे क्वेश्चन मैं आप लोगों को रूबरू कराऊंगा, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दिया करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो लोग पहली बार चैनल पर विजिट करें तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आज देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन हमारा 31 क्या कह रहा है, ठीक है। आइए, कह रहा है कि कौन सा व्यंजन त वर्ग का अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है। वर्णमाला की मैंने पूरी क्लास कराई है, लेकिन उस पर कोई सपोर्ट ही नहीं था भैया, एक लोग भी नहीं देखना चाहते थे, बस कोई भी नहीं। अब देखिए किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, देख रहे हैं आपने त वर्ग, त वर्ग जो होता हमारा कौन कौन सा इस वर्ग में त, थ, द, ध और ना, ये सब हमें हमारे क्या होते हैं त वर्ग होते हैं। तो इसमें देखिए कौन सा नहीं है त वर्ग का, तो त वर्ग का कौन सा है, तो माँ हमारा नहीं है, तो बी पार्ट यहाँ तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बी पार्ट, ठीक है, क्योंकि बी हमारा जो हमारा माँ है वो क्या आता है प फ ब भ म, प वर्ग का आता है, ठीक है, प वर्ग के अंतर्गत आता है, ठीक है। जो हमारे <clears throat> क वर्ग, च वर्ग, प वर्ग टोटल कितने होते हैं, 33 होते हैं, ठीक है। वर्णमाला में जो वर्ण होते हैं उनकी संख्या कितनी होती है टोटल, 33 होती है। 11 हमारे क्या होते हैं, स्वर होते हैं, ठीक है। 11 क्या होते हैं, स्वर होते हैं। जो हमारे स्पर्श व्यंजन जिनको बोलते हैं उनकी संख्या कितनी होती है, 25 होती है। जैसे त वर्ग, च वर्ग, प वर्ग, और कौन सा होता है, च, ट, त और प वर्ग, इनकी टोटल संख्या क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग, इनकी टोटल संख्या 25 होती है। अंतस्थ व्यंजनों की संख्या कितनी होती है, 4 होती है, जैसे य, र, ल, व, ये हमारे क्या होते हैं अंतस्थ व्यंजन। तो उसमें व्यंजन की संख्या जो सलजम वाला सा होता है वो षटकोण वाला स और छोटा स और हमारा ह, ये हमारे क्या होते हैं 4, हमारे उसमें व्यंजन की संख्या 4, अंतस्थ व्यंजन की संख्या 4, य, र, ल, व, और जो हमारे स्पर्शी व्यंजन होते हैं उनको बोलते हैं, उनकी संख्या कितनी होती है, 25 होते हैं, जिसमें हमारा च वर्ग, का वर्ग आता है, चा वर्ग आता है, टा वर्ग आता है, ता वर्ग आता है, पा वर्ग आता है, ठीक है। और हमारे जो स्वरों की संख्या होती है वो कितनी होती है, 11 होती है, याद रहेगा ना। चलिए चलते हैं नेक्स्ट, पूरा डिटेल के साथ एक क्लास अगर आपको करना है तो आप सर्च करके प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे पढ़ा हुआ है पूरा जो है वर्णमाला जो है आप देख लीजिए, बहुत ही बेहतरीन पढ़ाया हूँ वर्णमाला, ठीक है। आइए चलिए अगले चलते हैं। राजा नगर में आए, अर्थ के अनुसार यह वाक्य का कौन सा भेद है। अर्थ के आधार पर जो वाक्य होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, 8 प्रकार के होते हैं अर्थ के आधार पर, ठीक है। तो हमारा कौन सा, राजा नगर में आए, ठीक है, अर्थ के आधार पर कौन विधान वाक्य है, तो हमारा कौन है, विधान, विधानार्थक वाक्य है, ठीक है। और प्रयोग के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं, 3 प्रकार के होते हैं। प्रयोग के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं, सरल वाक्य, सरल वाक्य, मिश्र वाक्य और कौन सा होता है, संयुक्त वाक्य होता है, 3 प्रकार के होते हैं। लेकिन अर्थ के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं, 8 प्रकार के होते हैं। आप मेरे साथ जुड़े रहिए, देखिए Hindi इतनी स्ट्रांग कर दूंगा कि 30 में 30 आपके 100% आ जाएंगे, ठीक है।
चलिए, जिसमें संकेत की बात की जाती है वहाँ संकेतार्थक, जिसमें संदेश दिया जाता है वहाँ संदेश सूचक होता है, जहाँ अपनी इच्छा प्रकट की जाती है वहाँ इच्छा बोधक वाक्य होता है, ठीक। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन। इन सभी चीज़ों पे बहुव्रीहि समास, समास से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। पूरा व्याकरणिक है, बता रहा हूँ ना, Hindi एकदम अलग, एकदम भिन्न रहेगी जो है। सीटेट से टेट की Hindi बिल्कुल अलग। अगर आप बढ़िया अच्छे से तैयारी करेंगे मेरे साथ जुड़ कर तो आपका यस टेट का भी यहाँ से बेनिफिट है। यस टेट का आपकी Hindi पूरी कंप्लीट हो जाएगी, संस्कृत यहाँ से आपकी कंप्लीट हो जाएगी, इंग्लिश भी कंप्लीट होगी, सारी चीज़ें कंप्लीट होंगी, ठीक है। Gs की तो सुबह इसीलिए Gs के इसलिए मैं चला रहा हूँ सुबह जो है, ताकि आप वहाँ Gs करिए, आपका यस टेट भी कंप्लीट हो जो है, यस टेट की भी तैयारी हो, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन से संबंध बहुव्रीहि सामासिक शब्द हैं, बताइए। बहुव्रीहि का अर्थ होता है कि इसमें ना तो प्रथम पद प्रधान होता ना द्वितीय पद प्रधान होता, कोई तीसरा पद प्रधान होता है। जैसे दशानन, दस हैं जिसके आनंद, अर्थात कौन, रावण, ठीक है। दस हैं आनंद जिसके, वो अर्थात कौन, तीसरा पद कौन है, रावण है। तो रावण की बात की जा रही है तो हमारा रावण क्या हुआ, प्रधान हुआ, मतलब तीसरा शब्द प्रधान हुआ कि नहीं, तो हमारा कौन सा बी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। I hope, आशा करता हूँ सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ रही होंगी, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34 बताएंगे आप। इस वाक्य में किस लोकोक्ति का प्रयोग होगा? तीर्थों के पंडे पुजारी प्रायः ऐसे यजमानों की खोज में रहते हैं जो हमें क्या करते हैं, आंखों के अंधे गांठे के पूरे होते हैं। मान न मान मैं तेरा मेहमान, गंगा गए गंगादास, जमुना गए जमुना दास, अपना काज महाराज, अपना काज महाराज। बताइए कौन सा इसमें सबसे लोकोक्ति के लिए सबसे क्या है सटीक है, बताइए 34 का। तो सबसे सटीक का आंख के अंधे गांठ के पूरे, ठीक है। आंख के अंधे मतलब तीर्थों के पंडे पुजारी प्राय ऐसे यजमानों की खोज में रहते हैं जो आंख के अंधे हों और गांठ के पूरे हों, अर्थात धनी मूर्ख हों, मतलब धनी क्या हो, मूर्ख हों, ठीक है, जिसमें उन्हें क्या आसानी से क्या बहलाया और फुसलाया जा सके, ठीक है। इस चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप 35 बताइए। क्वेश्चन नंबर 35 क्या कर रहा है, मैं अपना सिर खुजाता हूँ, खुजाता हूँ, इस वाक्य में है मैं अपना सिर क्या करता हूँ, खुजलाता हूँ। तो अकर्मक क्रिया है, सकर्मक क्रिया है। कर्म के आधार पर क्रिया क्या क्या प्रकार की होती है, कर्म के आधार पर तो दो प्रकार की होती है। कौन होती है, सकर्मक, सकर्मक जिसमें कर्म, स का मतलब साथ होता है, जिसके साथ कर्म क्या होता है, साथ होता है। एक क्या होती है, अकर्मक होती है। क्या होती है, अकर्मक, जिसमें कर्म नहीं होता, ठीक है। तो मैं अपना सिर खुजलाता हूँ, बताइए इसमें कर्म है या नहीं है, बताइए 35 का। तो इसमें ये क्या है, सकर्मक, कर्म के साथ है, ठीक है। तो बी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए चलते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप 36 बता दीजिए। मैं खाना खा चुका, मैं खाना खा चुका तब वह आया, यह वाक्य है क्या है, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य या संक्षिप्त वाक्य। तो मैंने बताया था ना, मतलब प्रयोग के आधार पर जो हमारे वाक्य होते हैं, प्रयोग के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं? प्रयोग के आधार पर जो हमारे वाक्य होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। क्या होता है? सरल होता है, कौन कौन से? सरल, संयुक्त, ठीक है, संयुक्त, सरल, संयुक्त और मिश्र वाक्य, ठीक है। तीन प्रकार के मैंने बताया था प्रयोग के आधार पर, सरल, संयुक्त और मिश्र वाक्य हमारे तीन होते हैं प्रयोग के आधार पर हमारे जो वाक्य होते हैं। ये कौन सा है? मैं खाना खाया तब वह, तब वह आया, तो बताइए कौन सा है? सरल है, संयुक्त है, मिश्र है, संक्षिप्त तो कोई वाक्य नहीं होता है, तो वैसे ही गलत हो गया। बचे तीन, बताइए कौन सा हमारा जाएगा थर्टी सिक्स का, तो सी पार एक एक तरह का क्या है? मिश्र वाक्य है, मिश्रित है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप थर्टी सेवन बताएंगे। बताइए थर्टी सेवन क्या कह रहा है? कह रहा है कि मेरा कुत्ता काला है। मेरा कुत्ता कैसा है? कुत्ता कैसा है? काला। इस वाक्य में काला शब्द क्या है? तो ये विशेषण है। कुत्ते की क्या बता रहा है? विशेषता बता रहा है, ठीक है। कुत्ता कैसा है? कुत्ता कैसा है? काला है, ठीक है, काला है, ठीक है। तो इसमें जो है, जो विशेषण होता है वह जो हमारा विशेष्य होता है, जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे विशेष से कहते हैं। वह या तो या तो उसके पहले भी आ सकता है, उसके बाद में भी आ सकता है, ठीक है। विशेषण, तो विशेषण हमारा काला क्या है यहाँ? विशेषण है, ठीक। चलिए आगे, चलिए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नंबर आप बताएंगे थर्टी एट। निम्नलिखित वाक्य में एक विराम चिन्ह का लोप है, वह विराम चिन्ह कौन सा है? वाक्य जैसे आप एक ऐसे मनुष्य की खोज कराइए जिससे कभी दुख का नाम न सुना हो, जिसने कभी दुख का नाम न सुना हो, तो कौन से वाक्य का क्या है? लोप है। तो ये इन्वर्टेड कामा, दो इन्वर्टेड कामा में बंद रहना चाहिए इस वाक्य को, ठीक है। देखिए इधर तो लगा हुआ है आपके यहाँ, लेकिन इस लास्ट में जो जब वाक्य खत्म हो रहा है तो वहाँ पे भी इन्वर्टेड कामा की जरूरत होती है। तो इसको इंग्लिश में इन्वर्टेड कामा बोलते हैं, Hindi में क्या बोलते हैं बताइए? Hindi में बोलते हैं का लोप हुआ है किंतु विकल्प में केवल पूर्ण विराम ही है, इसलिए उत्तर अपूर्ण है, ठीक है। यहाँ पूर्ण विराम भी नहीं है, ठीक है, पूर्ण विराम भी हमारा गलत है। यहाँ पे हमारा इन्वर्टेड कामा वाला क्या होना चाहिए? बंद होना चाहिए, ठीक है, उद्धरण चिन्ह जिसको बोलते हैं, ठीक है, यहाँ पर उद्धरण चिन्ह होना चाहिए, पूर्ण विराम भी होना चाहिए और उद्धरण चिन्ह भी होना चाहिए। लेकिन मेन हमारा इस तरह से एक क्वेश्चन क्या होना चाहिए, जो हमारा उद्धरण चिन्ह है वो पूरा क्लोज्ड होना चाहिए, लेकिन बंद नहीं है, इसलिए ये जो दिए गए चारों ऑप्शन ये हमारे गलत हैं, ठीक है। तो आप उस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, बताइए थर्टी नाइन क्या है? संस्कृत के मूल शब्द जो Hindi भाषा में प्रचलित हैं वे कहलाते हैं, मतलब संस्कृत के जो मूल शब्द हैं लेकिन वे Hindi में प्रचलित हैं उन्हें क्या कहते हैं? तत्सम। क्या कहते हैं? तत्सम, ठीक है। जो Hindi में ज्यों का त्यों प्रयोग किए जाते हैं उसे हम तत्सम कहते हैं। और संस्कृत के वे शब्द जो पॉली प्राकृतिक अपभ्रंश में परिवर्तित होकर के Hindi में प्रयुक्त होते हैं उसे तद्भव कहते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप दस बताएंगे। जो लोग क्वेश्चन नंबर चालीस, जो लोग पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सपोर्ट करिए।
ठीक है। आप लोगों को जो प्रीवियस ईयर है बहुत कराया जा रहा है यहाँ पे, तो आप लोग हमें भी थोड़ा सपोर्ट कीजिए, हमें भी प्यार दीजिए, ठीक है। चलिए, एक अनार सौ बीमार, यह एक है क्या है, मुहावरा है, वाक्य है, वाक्यांश है या लोकोक्ति है। एक अनार और इसके क्या है, सौ बीमार हैं, तो यह एक क्या है, लोकोक्ति है, ठीक है। क्या है, एक लोकोक्ति है। तो डी पार्ट हमारा इसका क्या हो जाएगा, राइट, जिसका, जिसका अर्थ होता है वस्तु की पूर्ति कम और मांग अधिक, ठीक है, पूर्ति कम और मांग अधिक, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप थर्टी फोर्टी वन बताइए। कोप शब्द का पर्यायवाची, कोप, कोप का होता आमर्ष, क्या होता है, आमर्ष होता है। कोप का क्या होता है, आमर्ष होता है, ठीक है, आमर्ष। और बताइए, कोप का आमर्ष होता है, रोष होता है, ठीक है, कोप का आमर्ष हो गया, रोष हो गया, ठीक है, आमर्ष, रोष और आक्रोश होता है, ठीक है, आक्रोश भी इसका पर्यायवाची होता है, ठीक है, आक्रोश भी होता है। और क्या होता है, आक्रोश हो गया, रोष हो गया, गुस्सा हो गया, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आमर्ष हमारा क्या आ जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। सी पार्ट हमारा क्या होगा, राइट। नेक्स्ट बता दीजिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर्टी टू, भिन्न भिन्न स्वरों के मेल से जो स्वर उत्पन्न होते हैं उसे क्या कहते हैं? मतलब भिन्न भिन्न स्वरों के मेल से जो स्वर उत्पन्न होते हैं उसे क्या कहा जाता है, बताइए। तो उसे हम क्या कहते हैं, संयुक्त स्वर कहते हैं। क्या कहते हैं, संयुक्त स्वर कहते हैं, ठीक। नेक्स्ट बताएंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, गौरव गाथा। अभी तक तीन क्वेश्चन आ चुके हैं, सिर्फ वर्णमाला से तीन क्वेश्चन, सोच लीजिए ये प्रीवियस ईयर है, सिर्फ वर्णमाला मैंने पढ़ाया, उससे तीन क्वेश्चन आए हैं वर्णमाला से। कितना इंपॉर्टेंट है वर्णमाला। गौरव गाथा इन दोनों शब्दों के बीच में कौन सा, मतलब गौरव और बीच में जो चिन्ह यूज किया गया उसे क्या लाघव कहते हैं, योजक चिन्ह कहते हैं, हंस पद कहते हैं या अवतरण चिन्ह कहते हैं। तो ये क्या है, योजक चिन्ह होता है, ठीक है, ये क्या है, योजक चिन्ह है, ठीक है, क्या है, योजक। तो सी पार्ट हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और हंस पद किसको बोलते हैं बताइए, हंस पद कैसे बनता है बताएंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताएंगे, क्वेश्चन नंबर चौवालीस बताइए। क्या कह रहा, पॉकेट मार शब्द में समास है। पहले मैं दिखा दे रहा हूँ कि मतलब किस तरह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसके बाद मैं क्या देखिए यहाँ पे जो हमारे चिन्ह होते हैं उससे भी क्वेश्चन एक ठो आता है, ठीक है, उसकी मैं पीडीएफ बना के रखा हूँ और उस पर क्वेश्चन कराऊंगा। पॉकेट मार शब्द में समास है, बताइए। पॉकेट मार, पॉकेट को मारने वाला, ठीक है, पॉकेट को मारने वाला, अर्थात इसमें किसका प्रयोग किया गया है, मतलब परसर्ग का प्रयोग हुआ है, ठीक। तो एक क्या है, तत्पुरुष समास है, इसका क्या होता है, उत्तर पद क्या होता है, इसका प्रधान होता है, ठीक है, उत्तर पद क्या होता है, प्रधान होता है, ठीक, उत्तर पद क्या होता है, प्रधान होता है, ठीक है। बी पार्ट हमारा क्या जाएगा, राइट। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, प्रधान अध्यापक की बातें, प्रधान अध्यापक की बातें सुनकर के मैं शर्म के मारे चुप हो गया। रेखांकित वाक्य का भाव किस मुहावरे से व्यक्त होता है? मतलब चुप हो गया, शर्म के मारे चुप, आकाश पाताल एक कर दे, कर गया, अपना सा, अपना सा मुंह लेकर रह गया, अपना उल्लू सीधा करने लग गया, उल्टी गंगा बहाने लगा। बताइए फोर्टी फाइव का राइट आंसर तो हमारा क्या आ जाएगा, बी, अपना मुंह लेकर क्या रह गया, ठीक है, बी पार्ट हमारा सबसे सटीक होगा। चलिए फोर्टी सिक्स बताइए, इसमें आप तीस में तीस ला सकते हैं, ठीक है। कितना? तीस में तीस लाने के लिए आपको कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। आंखें दिखाना मुहावरे, मुहावरा किस अर्थ में प्रयुक्त है? बताइए, बताइए जल्दी बताइए आप लोग। आंखें दिखाना, लज्जित करना, सावधान करना, स्वागत करना, क्रोध। किसी को आंख दिखा रहे हैं तो मतलब क्या करें, गुस्सा ही तो कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या होगा, आंखें दिखाना, नहीं लोग आंखें दिखाते हैं किसी बात को लेकर के तो उसको क्या कहते हैं, गुस्सा करना होता है, ठीक है। क्या होता है, गुस्सा करना, ठीक। चलिए नेक्स्ट बताइए फोर्टी सेवन, कहु रावण राघव जग केते पद में रावण शब्द का प्रयोग क्रम से हुआ है। रघु कहु रावण राघव जग केते में, कहु रावण रा, कहु रावण रावण जग केते में पहले रावण का प्रयोग व्यक्तिवाचक के रूप में हुआ, ठीक है। पहला रावण जो है व्यक्तिवाचक के रूप में हुआ है, ठीक है। किसके रूप में? व्यक्तिवाचक। और दूसरा रावण जो है जातिवाचक के रूप में। एक रावण क्या होती है, नहीं लोग कहते हैं ये रावण एकदम हो गया, मतलब एक रावण की एक जाति बना दी गई है, ठीक है। तो एक तो व्यक्तिवाचक और एक क्या है, जातिवाचक। तो पहला क्या है व्यक्तिवाचक और दूसरा क्या है जातिवाचक। तो इस तरह से हमारा क्या हो जाएगा बताइए, फोर्टी सेवन का सी पार्ट राइट। नेक्स्ट चलिए बताइए, भगवत, भगवत भक्ति में संधि है, बताइए भगवत भक्ति में संधि कौन सी है? भगवत भक्ति में, भक्ति में कौन सी संधि है? तो क्या होता है भगवत भक्ति में संधि कौन सी है बताइए। तो क्या हो जाएगा भगवत, इसका जब संधि विच्छेद करेंगे तो क्या हो जाएगा, भगवत, भगवत प्लस भगवत प्लस क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, भक्ति हो जाएगा, ठीक है। भगवत प्लस भक्ति हो जाएगा। यह एक क्या है, जब दोनों ऐड करेंगे तो ये जुत्ता होता है वो तीसरे अक्षर में हमारा कन्वर्ट हो जाता है, द में त थ द, तीसरे वर्ड में क्या होता है, पहला अक्षर तीसरे वर्ड में क्या होता है, कन्वर्ट हो जाता है। ये कौन सी संधि है बताइए जल्दी, तो व्यंजन संधि है, ठीक है। कौन सी संधि? संधि पे क्लास इसकी भी थियरी कराया हूँ मैं जो है, ठीक है। तो आप लोग देखिए वीडियो को जो जितनी पड़ी हुई है। अनुकरणीय में लगा प्रत्यय है, बताइए अनुकरणीय में जो प्रत्यय लगा हो कौन सा है बताइए। अनु प्लस कारण शब्द से क्या हो, करण शब्द है या कारण शब्द बताइए। अनु तो इसमें उपसर्ग है एक तरह से देखा जाए तो, अनु भी उपसर्ग है, ठीक है, आप बताएंगे। मूल शब्द हमारा क्या है, अनुकरण है, ठीक है। इसमें क्या देखा जाए तो एक मिनट, अनुकरण हमारा क्या होता है, मूल शब्द होता है, ठीक है। अनुकरण, अनुकरण क्या है, मूल शब्द। तो इसमें क्या है, ई प्रत्यय लगा है, कौन सा ई प्रत्यय लगा है, ठीक है, कौन सा, बड़ी ई लगी है, ठीक है। तो डी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। चलिए फिफ्टी सेवन बताइए, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द शुद्ध है, शब्द सही है या शुद्ध है बताइए। पचासवां का वर्तनी की दृष्टि से द्वंद्व हमारा क्या है, राइट हमारा। इस तरह तो द्वंद्व समास भी है, समास आप पढ़े होंगे तो ऐसे ही लिखा जाता है द्वंद्व समास, ठीक है। चलिए फिफ्टी वन बता दीजिए फटाफट, फिफ्टी वन बताइए आप लोग।
51 क्या कह रहा है, 51 कह रहा है किसी वाक्य के अंश को हम निम्नलिखित में से क्या कहेंगे, बताइए। पदबंध कहेंगे, पदतल कहेंगे, पदरूप कहेंगे या पदत्राण कहेंगे, बताइए। तो हम क्या कहते हैं, पदबंध कहते हैं। क्या कहते हैं, एक मिनट थोड़ा सा, हाँ, पद क्या कहते हैं, पदबंध कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, पदबंध कहते हैं, याद रहेगा ना। चलिए नेक्स्ट बता दीजिए 52, रहीमन पानी राखिए, इसमें समास भी आएगा, ठीक है, तो एकदम व्याकरण, फुल व्याकरण रहेगी इसमें, ठीक है। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे, मोती मानुष चून। मतलब एक ही वर्ड की के अलग अलग क्या आते हैं, तो कौन सा इसमें शब्द शक्ति पहचानिए, लक्षणा शब्द शक्ति है, माधुर्य शब्द शक्ति है, अभिधा शब्द शक्ति है या व्यंजना शब्द शक्ति है, बताइए। इसमें कौन सी है, व्यंजना, कौन सी है, व्यंजना। तो डी पार्ट हमारा क्या जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। कौन सा समास इसमें है, तो श्लेष है, ठीक है, क्या है, श्लेष, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट बताइएगा 53 का, 53 बताइए क्या कह रहा है। 53 कह रहा है कि जिस मूल शब्द में विकार होने से क्रिया बनती है उसे क्या कहेंगे। जिस मूल शब्द में विकार, जिस मूल शब्द में विकार होने से क्रिया बनती है उसे क्या कहते हैं, तो धातु कहते हैं, ठीक है। मूल धातु कहते हैं या धातु कहते हैं, ये बताइए, या क्रिया कहते हैं या यौगिक धातु कहते हैं। 53 का उसे क्या कहते हैं, यौगिक धातु कहते हैं, ठीक। क्या कहते हैं, यौगिक धातु कहते हैं, ठीक है। चलिए भू, भू धातु में क्रिया लगा करके हम क्या बनाते हैं, बताइए। भू धातु में जब आप क्रिया लगा क्या हो जाता है, होना, उसका अर्थ क्या होता है, होना हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइए, आगे बताएंगे क्वेश्चन नंबर 54। 54 क्या करा है, संज्ञा का वह रूप जिससे क्रिया के आधार का बोध होता है उसे क्या कहा जाता है, बताइए। जिसके क्या क्रिया के आधार का बोध होता है उसे क्या कहा जाता है, जिसमें क्रिया के आधार का बोध होता है तो कौन सी है वो, तो हमारा वो कौन सा अधिकरण कारक है। अधिकरण कारक जो संज्ञा का ऐसा रूप है जिसमें क्रिया के आधार का क्या होता है, बोध होता है, ठीक है। डी पार्ट हमारा राइट। चलिए अब गद्यांश, एक गद्यांश तो रहेगा ही जो कन्फर्म है, इस पे जो कितने क्वेश्चन, 2 या 3 क्वेश्चन रहते हैं, चलिए देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं। जीवों और उनके परस्पर क्रियाओं का अध्ययन ही पारिस्थितिकीय या इकोलॉजी कहलाता है। मतलब जीवों और उनके परस्पर क्रियाओं का अध्ययन क्या कहता है, इकोलॉजी कहलाता है। जीव अपने पर्यावरण के आजीवित तत्वों या घटकों से क्रिया करते हुए सम्मिलित रूप से एक तंत्र का निर्माण करते हैं। इस पारिस्थितिकी तंत्र का इकोसिस्टम या इको तंत्र कहा जाता है। विभिन्न इको तंत्र का संगठन भिन्न भिन्न होता है। इको तंत्र यथार्थ मतलब वास्तविक कार-, कार्बनिक, जैविक और अकार्बनिक अजैविक घटकों को आपस में अंतःक्रिया और उन्हें परस्पर निर्भर, निर्भरता का समुच्चय, समुच्चय है, ठीक है। अब आगे क्या करा, इंस और क्या कहा, इंस, इंस, इस शब्द का प्रयोग मूल रूप से जीवों के समूहों और आवास के परस्पर मिलने से निर्मित एक क्रियाशील इकाई के निर्माण को प्रकट करने के लिए किया जाता है। इस ग्रह पर उपस्थित समस्त इकोतंत्र को सम्मिलित रूप से जैव मंडल की संज्ञा, संख्या, संज्ञा दी जाती है, संख्या दी नहीं जाती, संज्ञा दी जाती है, ठीक है। पारिस्थितिकी तंत्र के घटकों में सूर्य का प्रकाश, अकार्बनिक पदार्थ, जलवायु उत्पादक, उपभोक्ता, सूक्ष्म एवं बड़े उपभोक्ता शामिल होते हैं।
इकोतंत्र को सुरक्षित रखते हुए रखते हुए विकास की योजनाओं को निर्माण एवं क्रियान्वयन हमारी जिम्मेदारी है। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। क्या कह रहा क्वेश्चन इससे क्या है? पहला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? जीवों जीवों और उनके पर्यावरण की परस्पर क्रियाओं का अध्ययन क्या कहलाता है? इकोलॉजी कहलाता है या एंथ्रोलॉजी कहलाता है? बिल्कुल गलत है, ये भी गलत है। बायोलॉजी तो का क्या कहलाता है? इकोलॉजी। अभी आप पढ़ ऊपर पढ़े हैं गद्यांश में, ठीक, तो उसको देखने की जरूरत ही नहीं। पृथ्वी पर उपस्थित समस्त इकोतंत्र को सम्मिलित रूप को क्या कहा जाता है? सौरमंडल, जैवमंडल, तारामंडल, तो क्या कहा जाता है? जैवमंडल कहा जाता है। बी पार्ट इसका भी हमारा राइट हो जाएगा, ठीक है। फिफ्टी सिक्स का हमारा क्या जाएगा? बी पार्ट। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन। पारिस्थितिकी तंत्र या इको तंत्र का घटक नहीं है। सूर्य का प्रकाश है, कार्बनिक पदार्थ है, परमाणु ऊर्जा है या मौसम है, तो कौन सा हमारा राइट आंसर हो जाएगा फिफ्टी सेवन का? तो परमाणु ऊर्जा हमारी क्या है? इकोसिस्टम का ये नहीं है, ठीक है, बाकी सभी हैं। नेक्स्ट बताएंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन। तीन क्वेश्चन और हैं, बताइए फटाफट। पढ़ने को दैनिक जीवन की जरूरत से जोड़ना यह किस भाषाई कौशल का उद्देश्य है? अब एक भाषा कौशल से एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है, कम से कम तीन या चार क्वेश्चन रहते हैं, पांच ठो पकड़ लीजिए। पढ़ने और दैनिक जीवन की जरूरतों को जोड़ना या किस प्रकार का भाषा कौशल का, श्रवण कौशल का, बोलने के कौशल से, बोलने के कौशल से, लेखन से या पठन से, बताइए। तो 58 का राइट आंसर हमारा क्या जाएगा? पठन से, ठीक है, पठन से। नाइन फिफ्टी नाइन बताइए, लेखन कौशल से संबंधित नहीं है। विषय वस्तु को स्पष्ट व तार्किक रूप से संगठित करना, लेख को कुशलतापूर्वक लिखना, व्याकरण का सही प्रयोग, विचारों के बीच संबंध स्थापित करना। तो यही तो है, विचारों के बीच आप लेखन से थोड़ी कर पाएंगे, तो किसके भाषण से ही तो कर पाएंगे। तो इस तरह से हमारा डी पार्ट इसका भी राइट होगा। चलिए ये लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद हमारी इंग्लिश यहाँ से स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो लास्ट क्वेश्चन आप बताइए फिफ्टी सिक्सटी का, बला बल घात का प्रयोग किया जाता है। बल घात मतलब बोलने के कौशल का वो बलाघात का प्रयोग होता है, ठीक है, बलाघात का प्रयोग बोलने के कौशल में प्रयोग किया जाता है। तो बी पार्ट हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आई होप, मैं आशा करता हूँ कि आज आपके कम से कम 28 से 29 क्वेश्चन सही होने चाहिए। लास्ट के एक दो क्वेश्चन में आपको दिक्कत हुई होंगी, बाकी सारे क्वेश्चन व्याकरण से थे। जो लोग अदर एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे उन लोगों के लिए तो ये तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। हिन्दी बहुत आसान आती है, आप लोग 30 में 30 ला सकते हैं। अगर जुड़े भी रहें तो भी आप लोग अच्छा करेंगे, जो है 30 में 30 लाने के लिए कोई नहीं रोक सकता। बस मेरे साथ आप लोग जुड़े रहिए अभी से, ठीक। हाँ, और कमेंट में अगर आप लोगों को किसी टॉपिक पे पढ़ना है, जो टॉपिक अभी मैंने वर्णमाला पढ़ाया तो वर्णमाला आप लोग देख लीजिए। देखिए तीन क्वेश्चन इसी, इसी में पूछे गए हैं, ठीक है, वर्णमाला से। इसके बाद समास आप लोग अगर कहेंगे तो समास का जो मैं थियरी पूरा एकदम, अ, जो हमारे स्ट्रक्चर से बना बना के जिस तरह पढ़ाया जाता है उस हिसाब से मैं आप लोगों को कंटेंट प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। लेकिन आप लोग एक बार कमेंट में ज़रूर बताया करिए कि सर हाँ ये वाली वीडियो लाइए, ठीक। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।